नेपाल मा अंतरिक उत्पादन हुनन नसक्दा, पर निर्वर्ता उच्च गतिमा बर्दै, उत्पादन छेमता दछे नेश्याली राष्ट्रमा पाकिस्तान पचे सबै भन्दा कमजोर। सिन सेफ्टी टैंकी मा निशा सियर तीन जना कम्रित्य। पास्थर बंबिस पोडगर्टना मा दोई जना बाल बालिका कम्रित्य। सिन र भारत बिच्चिमा विवाद समाधान का लागी मिले र अगी बर्दने समस्दारी। र पेरिस पारा उलम्पिक मा निपाल की पले सा गोबर्दन दोसरो खेल मा पराजित रिपाचे जमा कासे पदकालागी प्रतिस परदागर्ने। नमस्कार कांतिपूर डायरिका साथ मा पुजनीर तारा समाचार वविस्तार मा। चालुआर्थिक बर्षको श्रावन महिनामा मात्रे एक खर्वा स्वोर अर्ब रुपईया ब्यापार खाता भायको सा। निर्यात को तुलनामा दसकुना बड़ी आयात भायको भनसार बेवाको तथ्यांको सा। लगानी को अभाब दक्षय जन सक्ती लगायत का कारण ले निपाल को उत्पादक द्वच्य मता समित दक्षिन एसिया मा पाकिस्तान पची सबेवन्दा कमजोर सा। जसका कारण निपाल को अर्थ तंत्र आयात मुखी भई रहेको सा। सोदेश मा उत्पादन हुने धान, मकाई, गहू लगायत क्रिशी जन्य बस्तो मा समयत बेदेश बाटा आयात गन्डु परदा व्यापार घाटा उच्च गतिमा सा। गता बर्ष 14 खर्व 40 अर्व रुपयां को ब्यापार घाटा हुन्दा, आर्थिक बर्ष 2089 असिमा अईले समखे उच्च 17 खर्व 20 अर्व रुपयां को ब्यापार घाटा भायो। ब्यापार एकिकरित रणनीती सोरों पंचवर्ष योजना एबम अन्य तो प्रई नितिकत ब्रष्ता बायपनी गाटा निवनी करण का लागी ब्यापारिक परिणाम आउनों सके को शाईना। नेपाल को बहुगोलिक जटिलता एबम रेमिट्यांस को आश्राय के कारण ब्यापार घाटा उच्चा भाय को अर्थबीद एबम तिर्वोन विश्व विद्धालाय अर्थशास्त्र विवाक का सहपराध्यपक डक्टर रेसम थापाले बताए। नेपाल ले विश्व व्यापार संगठन WTO को सदस्य राष्टा भायर पनी अपेक्सित लाब भने लिना सकेको शाईना। को तरफ सोदेश मा उत्पादी बस्तोर को प्रतिशपर्दी चमता निके कमजर भायकाले अंत्राष्ट्रे बजार पाउन नसकेको बिग्य हरी बताऊशन। नेपाल को उत्पादन चमता पनी दथ्विन एशिया मा पकिस्तान पची सबी बंदा कमजर शा। बिश्वबायंको पच्छिलोत थ्यांका अनिसार नेपाल को उत्पादन चमता तीन दसनों तीन को हारा हरी में शा। जबकी बारत मां 75 रा माल दीप्स मां 6 को हारा हरी में शा। नेपाल मां आगेमी बर्ष तेजार पच्चीस मां अउद्धुगीक छेमता थाप गटने बिश्वबायंको प्रिच्छे पने शा। उत्पादन चमता मां निरंतर को गिरावट संगे अधिकाम सब बस्तुमां परनिर्वरता बड़ी रायको सा। मुलुक मां रेमिट्यांस को भार परदा युवा सक्ती बाहरी को रेशले उत्पादन मां प्रतक्षी असर गरेको योजना आयोक का सदुस्यो डॉक्टर परकास रष्ट्रले बताए। एद्देपी रेमिट्यांस लेने मुलुको चालुक हाता लाई संदुलान मां राखे काले आत्तिनु पन्य अवस्ता भने नाव भायको त्रेश्ट्रक तरकासा। एद्देपी रेमिट्यांस ले ब्यापार गाटा को वर्थे गरे संदुलान मां राखे काले आत्तिनु पन्य अवस्ता भने नाव भायको त्रेश्ट्रक तरकासा। नागरी को क्रय सक्तिला बलियो बनायको रा उपभगिया छेमता को द्रिश्ट्री कोणले पनी बिश्ट्रसन गल्लू पड़ने डक्टर सरष्टले बताये। आयाद होनी वने को हामले अपोग गरने श्यमता नावरी केना। नेपाल मा महंगा मेशिनेरी सामन सवारी साधन इंदन लगायत को आत्मा ठूलो धन्रासी बाहरी ने गरेकोश बदलामा अस्ताकला का सामन धागो बनस्पति घिव पचल समय सेमेंट आईटी सेवार बरकायमा बिद्यूत पनी निरियात भाहरेकोश खासकरी सस्ताकत सुधार नितिकत स्थेरतार ठोस रणनेतिका साथ निरियात योग्य बस्त अधि बिविन प्रावेट सेक्टर संगा अनी इसक इससली गवर्मा इन स्थेशेशन अरगो बीच्वु जन्योडा कोडिनेसं चा तो कोडिनेसं लाए इस्ट्रोंगली नानु परेगे हमले अमरे ब्यापार गाताले का स्रीकाम करने बनने को नहीं नेपाल के अटा मने मलुको अर्थतंत्र अस्थेर हुनुमा ब्यापार गाटा पनी मुख्य कानांडायको जानकार हरू बताऊंशन कुने बनी मलुको अर्थतंत्र रामर हुन त्यों देशको आमदानी को शुरतपनी बलियो हुनु पर्दाशा मलुकलाई उपभोग गर्णु परने भंदा जोड़ दिये कासन। सिराडी, कीटु, मालाचोर लगायत का ठाउमा परने सड़क पुर्ण रुपमा अब्रुद्द भायको कालिकोट का प्रमुक जिला अधिकारी गणेस नेपालीले बतन भाय। समसत्को राज्य ब्यवस्था तथा सुसासन समितिमा बिचार आधिन ब्रस्टाचार निवारन अईन 2009 चा सम्षोदन विधेक मार भायको था पायको पांच बर सभित्र ब्रस्टाचार समंदे मुद्दा चलाऊना सकिने भन्ने हद म्यात को ब्रावधान हटाउने सहमती भायक ग्रिहा मंत्री रमिस लेखक ले राज्य ब्यवस्था तथा सुसासन समितिमा यो प्रावधान हटाउना सरकार्त यार रहेको जानकारी दिनु भायो समितिका सभापती रामहरी खतिवडा कानुसार अब समितिमा बीचार आधिन बीधेक मा पाजवर्षे हद म्यात को ब्रा साथी को दफा पईतालिसमा ब्यवस्था लाई सम्षोधन गर्ण खोजिये पची विरोत ब्हाईको थियो पांच बर्षा को समय सिमा नई राखना नहुने माग ब्हाईका थिये कानुसार अठाइस बर्षे प्रकास सिंग्छेतरी उनका छिमेकी गड़ेस बोगटी मस्दूर मोहमद राजा कुम्रिति वहाईको हो सेफ्टी टैंकी मा अक्सिजन को कमी भायरा उनियर कुम्रिति वहाईको प्रहरीले जनाएको छा पास्थर को फालेलूं गाउंपालिका पाच प्रांगबूं को डाडा गाउं टोल मा विस्पोर्ट मा घाईते थप एक बालकु मृति वहाईको छा विस्पोर्ट मा परे स्थानिय दिलिप सावा का एगारा वर्षिया छोरा दिपसन को पनी मृति वहाईको हो पाउँवाधिकार्य करता। का साथै दिपसन राइलाई प्रांग बुंग बाटा फेदिम लगी एको आमरा सहकर्मी ले जनाये का सन। पांस्थर्मा भईको सो घटनालाई ले रास्टे मानाव दिकार आयोगले गंबिर ध्यनाय करसन भईको जनाये को सा। समयमा प्रयक गरिये का धराप तथा बारुदी सुरूंको रेखांकन भणारन बारेतिस दिन भित्रमा एक और कारलाई जानकारी दिने र साथी दिनमा निस्क्रिय पार्ने सहमती भईको समरन आयोगले गरे को सा। चो दिन अगी वारत को समस्थी पूर्मा भईको नेपाली तिर्थालू सवार बस तुर्घटना मा परिखाईते भईका एक नेपाली कम्रेतियो भईको सा बारा को बारा गडिकांव पालिका का बईशठी परसिय किसोरी राम महरा चमार को उपचार का क्रम्मा गईराती समस्थी पूर्मा भईको बस तुर्घटना मा चमार संगय उनको परिवार का चार जना गईते भईका शन गता आतवार ते थालू सवार बस भारत को बिहार राजय मा परने समस्थी पूर्य स्थित मिस्री गढारी मा एक ट्रक ले पचाडी बात ठक कर दिये पच्छी बस त समस्थी पूर्घटना मा परिकुथियो दुर्घटना मा बस का चालक सह चालक सईट चालिस जना गईते भईका थिये गरने कारिक्रम तोय गरियेको बताएकुषा पईलो चरण मा आज़ा भक्तुपरको दर्वार छेत्रमा रास्टपती पोडेल पुग्णू हैकुषा प्रकार्षित पुस्तक हरु मद्धेबाचा सो पुस्तक लाई पुरस्कृत करेको हो पुस्तक लाई परिश्रम पूर्बग खोजबीन अईतिहासिक संदर्व रसामागरी लाई सरल सरस एवम प्रभाह मय भासा मार्फत लोक प्रिया बनाऊना उल्लेख्य रचनात्मक योगदान पुर्यायकाले मदन पुरसकार्दी येको गुठिले जनायकुषा नेपाल का भाषा हरुको पहिजान सम्रक्षन र अध्यन अनुसंधान च्यत्रमा निरंतर समर्पेत भई गहकीलो प्राकिक योगदान गर्न भईको भंदै प्राध्यापक डाक्र यादबलाई जगदम बास्री बाचा सम्मान गरिये को हो अवा आर्थिक प्रसंग, मिलिनियम चैलेंज एकाउंट नेपाल विकास समिती MCA ले MCC परियोजना अंतरगत को 18 किलोमेटर सीमा पार प्रसारन लाइन निर्मान सम्झोता मा हस्ता चर गरे को सा MCA नेपाल द्वारा जारी बिग्यप्ति अनुचार बदता घाट सुस्ता पस्चिम मा निर्मान अधिन 4 से केवी छेमता को नया बुटोल सब स्टेशन देखी नेपाल भारत सीमा सम्म प्रसारन लाइन का लागी सम्झोता भायको हो 21 महीना को करार अवधिमा निर्मान गरीने प्रसारन लाइन का लागी ट्रांसेरल लाइटिंग लिमिटेट संग गरीएको सा MCA नेपाल का कारेकारी निर्देशा खडगबाद उर्विस्टर र ट्रांशेरल लाइटिंग लिमिटेट का प्रतिनीदी अमोल वाफद देले सो सम्झोतामा हस्ताचेर गरनु भाईको साथ नेपाल विदुद प्राधिकरन का कारेकारी निर्देशक कुल्मान गिसिंग ले 18 किलोमीटर अंग्स निर्मान आयजनामा मात्रई नवई नेपाल को उर्जा पुर्भाधार मा सुधार गरने र भारत संहको सिमा पार उर्जा सहकारी यलाई थप गहन बनावने संदर्बमा म महतपुर्ण शेतु भाईको बतन हुए बाकी 277 किलोमीटर प्रसारन लाई निर्मान का लागी येसाई बर्षको अंतिय सम्मा मा बोलपत्रा आवहान गरना तयरी गरी रहेको MCA नेपाल ले जनाएको सा कारे दल्ले यातायातको शेवा प्रभाहामा देखियेका नितिगत कानुनी जटिलता शेवा गराही का गुनासा शेवा लिदा आम नागरीकली भोगनु परेका समस्या का बारेमा अध्यन प्रतिवेदन तयार गरनेशा यातायात कार्याले बार्च शेवा दिदा शेवा ग पर शंग सिमा विवाद काई में रहो दा बेजिंग मा चिन भारत सिमा विवाद मा मिलामा परामर्श र सम्हनुएका लागी गठित समियंत्र को बईठक बसे को सा चिन भारत को विदेश मंत्री को जुलाई मा भायको दोई वटा भेडवार्ता को एक महीना पसे सो बईठक बसे को हो बईठक सकरात्मक महित्रिपुर्ण रखुला बातरण मा संपन भई को चीन को विदेश मंत्रा लेले एक बिगेप्ती जारी गरते जानकारी दियेको सा सो बैठकमा दोई पच्छे बीज हालेई दोई विदेश मंत्री बीज भाईको महुतपुर्णा साजा समसदारी अनुसार सीमा को अवस्ताबारे छिटे छलफल गरना मिले रकाम गरने सहमती भाईको विग्यप्ति मां उल्लेक सा बोईठक मा दोई पचेले सीमा चेत्रमा सांदर्विक मुद्दामा गहन विचार आधर्न प्रदान गरे का थी मद भेदलाई छोट्यां उदेई संबाद्र परामर्शलाई सुद्रेड पार्न रचितो स्विकारे समाधान मा पुग्न सहमत दुई देश बहाई को बताईएको सा भारत र पाकिस्तान को 30 चेत्रमा भारी वर्शा का कारणा आएको बाड़ी ले गुजरात राज्य का सहर हरू दुवान मा परेकासन 28 चेत्रमा हाज्यार आगरिक विस्थाफित बहाईको रेटर्स ले जनाएको सा सुचियत्र माथ अब भारी वर्षा रजक्रावत को संभावना रहे के बंदै भारत रपाकिस्तान का मौसम विदली सतर करहना आगरह गरे का सन वर्षा का कारण भारत को गुजरात राचे मा यो साथा मात्र 28 सिना कुम्रिती उहाए कुछ गुजरात को टटियस सहर जाम नगर मा दोई दिन देखे विजुली नहोदा दयनी की क्रस्ट कर्बने को स्थानिय वाशिन दाले बताये का सन गताईतवार देखे हाल समसो स्थान का 18,000 बड़ी मानिस लाई सुरक्षेत स्थान मा सारी एको सन अवखेल प्रसंग पेरिस पारा उलम्पिक मा नेपाली तेकवांदो खेलाडी पलेसा गोवर्दन दोस्रो खेल मा पराजित भई की छन पेरिस इस्तित ग्रैंड पालेस मा आजबहय को खेल मा पलेसा क्वाटर फाइनल मा ब्राजिल की कार्डो सावो फर्नांडेज संग दस आठ अंकले पराजित भईन उनले के 44 अंतर गत मैला संताव न केजी मोनी तोल प्रतिस परदा गरिकी हुन पांस मिनेट को प्रतिस परदा मा पलेसाले अंतिम 54 सेकेंड बाकी रहां दा सम्म आठ छले अगरता बनाई रहे कि थीन तेस पसी आक्रामक बनेकी ब्राजिली फर्नांडेज ले बड़ी कीक बाट लगातार चार अंक बटुल दे खेल आफनो पच्यमा पारिन दोई वर्ल चैंपेंशिप को स्वर्ना पदक बिजेता फर्नांडेज सन 2020 को टोकियो पारा उलम्पिक की कास्य पदक बिजेता हुन क्वाटर फाइनल मा पराजित पलेसाले अब रिपाचेज मा कास्य पदक कालागी प्रतिस परदा गरने चिन ये सगी आजे भाईको राउंड अफ सोरक को खेल मा पलेसाले वेनेजुएला की मोरालेस भलेरियालाई एकती सुन्य को अंकले हराय की थिन टोकियो पारा उलम्पिक खेली सके की पलेसा हांग जाओ एसियाली खेलकुत की कास्य पदक बिजेता हुन अगिलो पटक वाइल्ड कार्ड मार्फद चनोड भाईकी पलेसाले येस पटक चनोड चरण पार गरदे पारा उलम्पिक खेली की हुन ये सकी टेक्वांदो में नेपाल का भरत सिंग महरा पईलो चरण में पराजित भाईका थिये रॉ महिला साफ चैंपियेनसी फुटबलको साथव सम्सकरा नेपाल मा हुने भाईको अक्हिल नेपाल फुटबबल संको बैठखकले कार्टे केक देखी 15 गते समाँ साफ चैंपियनसीप आय जना गरने निननाय गरेको हो नेपाल मा महिला साफ चैंपियनसीप होना लागे को तेस्टरो पटक हो प्रतियोगितामा दक्षिन एशिया का अफगानिस्तान बाहिक साथ तेसको सवागता रहने बताईयेको स नेपाल ले पहिलो पटक संदिय года जार उननायस मा विराटन गरमा साफ को पाचा उसम्सकरन आय जना गरेको तियो दोई बर्स अगी तोस्रो पटक दस्रा त्रंग सालामा चैंपियनसीप आय जना गरेको तियो संद्धी अजार दस बाच अ सुरुभायको दक्षिनेशियाली राष्ट्र विच्गो साफ चैंपियनसिप नेपाल ले जितना सकेको सैना नेपाल पास पटक उपविज्यता बने को सा अंत्यमा प्रमुक प्रसंग पुनह एक पटक नेपालमा आंतरिक उत्पादन हुना नसक्दा परनीर वर्ता उत्च गतिमा बढ़ दै उत्पादन छमता दचिन येस्याली राष्टमा पाकिस्तान पसी सबै वंदा कमजोर अविरल बर्शाले करनाली राजमार्ग को दैलेक काली कोट खंड छेति ग्रस्त सडग एक तर्फी संचालन करन अजई तीन दिन लागन सकने प्रहरी को भनाई पूर्विन अलपरासिमा निर्वानाधिन सेफ्टी टैंकीमा निशासियर तीन जना को मृत्यू चीन रा भारत भी सिमा विवाच समाधान का लागी मिलेर अगी बढ़ने समझदारी रा पेरिस पारा ओलमपिक मा निपाल की पलेसा गोबर्दन दोस्रो खेलमा पराजित रिपा चेज मा कासे पदक का लागी प्रतिस्परधा गरने अवस्ता कांतिबो डायरी अलेलाई यती नहीं राती नौव वजे और को बुलेटिन का साथ मा उपस्ते धुने ने साँ अलेलाई पुजनी रतारा आभी दा हुन्चाँ नमस्कार